Hello everyone, class ninth student alert हो जाइए। अब तो आ गया है मौका जब हम मारने वाले हैं चौका। तो मौका और चौका दोनों जब मिल जाता है साथ में तो रिजल्ट बहुत शानदार आ जाता है। तो रिजल्ट के लिए करना पड़ता है बहुत सारी प्रैक्टिस और बहुत सारी पढ़ाई। तो पढ़ाई तो हो गई सर, टॉपिक नंबर टू तो हम लोगों ने पढ़ लिया, बट उसकी प्रैक्टिस के लिए हम लोग यहाँ क्या करने वाले हैं, तो डीपीपी आज हम लोग पूरी की पूरी सॉल्व करने वाले हैं, जिसमें वेराइटीज ऑफ क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पे पूरा का पूरा कवर करेंगे, जिसमें एजर्शन एंड रीजन भी होगा, फिल इन द ब्लैंक्स भी होगा, ट्रू और फॉल्स भी होगा और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी होगा। तो चलिए मूव करते हैं क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट। मैं विजय ठाकरे आपका मेंटर हूं और आपके लिए जो भी समस्याएं थी उन सब समस्याओं का समाधान मैं लेके यहाँ पे आया हुआ हूं। बट उसके लिए करना क्या पड़ेगा दोस्तों, तो टॉपिक जब भी पढ़े तो नीचे लिंक में दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी कहानी की भाई आप ये पेपर वहां से डाउनलोड कर ले, टेलीग्राम पे इसका आंसर अपलोड कर दे और सॉल्यूशन तो मैं दे ही रहा हूं जिससे आप क्रॉस चेक कर सकते हैं और रेगुलरली आप कितना अपडेट हो रहे हैं, सारे का सारा सोशल का जो टॉपिक है वो समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, वो ये डीपीपी के थ्रू आपको बहुत ज्यादा क्लियर हो जाएगा। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं DPP number two chapter number one जो है हमारा French Revolution. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है वो क्या कहता है, बोलता है which estate in French society consisted of clergyman. तो हम लोगों को ये पता है सर कि जो फ्रेंच सोसाइटी थी उसको लुइस सिक्सटीन ने तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया था। पहला जो पार्ट था उसको हम लोग बोलते थे, क्या बोलते थे सर, तो ये सारे लोग जो थे चर्च से रिलेटेड थे, इनको कहा जाता था रिलीजियस लीडर्स या तो कहा जाता था क्लर्गीमैन। क्या कहा जाता था दोस्तों, क्लर्गीमैन। दूसरा जो पार्ट था उसको कहा जाता था, यहाँ पे ये लोग वेरियर्स हुआ करते थे, ये लोग लैंड ओनर्स हुआ करते थे, इसलिए इनको कहा जाता था नोबल्स। और जो तीसरा पार्ट बच गया उनको हम लोग कहते थे दोस्तों थर्ड एस्टेट। थर्ड एस्टेट पे पूरा प्रेशर डाल दिया गया अलग अलग तरीके के टैक्सेस का। तो क्वेश्चन जो पूछा गया है कि कौन से एस्टेट में क्लर्गीमैन आते थे, तो वो फर्स्ट एस्टेट था, सेकंड एस्टेट था, थर्ड एस्टेट था या तो फोर्थ एस्टेट था। सर हमें पता है फोर्थ एस्टेट तो आपने पढ़ाया ही नहीं है, तो हमारे पास थर्ड एस्टेट तक के है, first estate clergyman, second estate जो है नोबल्स और थर्ड एस्टेट जो है वो हमारे कॉमन पीपल हो जाते थे इसमें। चलिए भाई, तो हमें आंसर समझ में आ गया है सर, आंसर है हमारा फर्स्ट एस्टेट। चलिए भाई, तो सोल्यूशन आ गया हमारे फर्स्ट क्वेश्चन का। मेरे ख्याल से सभी का आंसर जो है वो दोस्तों यहाँ पे सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है what percentage of French population did the peasants comprise. अब यहाँ पे कहानी थोड़ी सी अलग है दोस्तों, ध्यान से समझने की बहुत जरूरी जरूरी बात है यहाँ पे। क्या तो ध्यान क्यों देना है, क्योंकि हमें थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है सर इसमें। देखिए यहां पे कहा गया कि जो टोटल फ्रांस की पॉपुलेशन थी, ये फ्रांस की पॉपुलेशन है, जिसमें से 90 परसेंट को और मैं 10 परसेंट को अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड कर देता हूं। 90 परसेंट जो है वो होगा यहाँ पे पीजेंट्स, ठीक है भाई। चलिए, तो 90 परसेंट अगर पीजेंट्स हो गए तो रेस्ट ऑफ द पीपल जो है वो 10 परसेंट में आ गए। और ये जो 10 परसेंट पीपल है ये जो होंगे वो होंगे दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट एस्टेट के।
या तो ये होंगे दोस्तों सेकंड एस्टेट के। ठीक है सर, फर्स्ट एस्टेट का नाम आपने बताया था हमें, क्या बताया था सर? क्लर्गी बताया था, वेरी गुड। और सेकंड एस्टेट का नाम बताया था सर आपने नोबल्स। ठीक है, ये क्लर्गी जो थे मेनली चर्च पीपल थे और इन लोगों को कहा जाता था रिलीजियस लीडर्स। क्या कहा जाता था दोस्तों? रिलीजियस लीडर्स। ठीक है, और ये जो नोबल्स थे उन लोगों को क्या कहा जाता था सर यहाँ पे? या तो ये बिग लैंड ओनर्स हुआ करते थे या तो इसको कहा जाता था भाई वेरियर्स। अब इन दोनों के पास मिला के प्रॉपर्टी का टोटल का 60% हुआ करता था और ये 90% ऑफ द पीपल जो थे वहां पे पीजेंट्स थे, उनके पास प्रॉपर्टी का सिर्फ 40% हुआ करता था। मतलब पॉपुलेशन वाइज देखा जाए तो पीजेंट जो है वो ज्यादा थे, मगर पैसे वाइज देखा जाए तो क्लर्गी और यहाँ पे जो नोबल्स हुआ करते थे इनके पास सबसे ज्यादा दोस्तों यहाँ पे पैसा था। ठीक है भाई, चलिए तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है what percentage of the French population did the peasants comprise. यहाँ पे पॉपुलेशन में पीजेंट्स का कितना परसेंटेज था सर? 30%, 50%, 70% या 90%? अब ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है तो हमारे पास बहुत आसानी से आंसर आ जाएगा दोस्तों। चलिए तो भैया आंसर बताइए फटाफट क्या होना चाहिए। तो मेरे हिसाब से आंसर तो होना चाहिए सर यहाँ पे डी 90%, जो कि बिल्कुल सही आंसर है और हमें कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे क्लियर हो गया सर। आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन थ्री अब आ चुका है आपके स्क्रीन के सामने। भाई स्क्रीन के सामने बेहद इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन आ चुका है और ये टॉपिक अभी हम लोगों ने जस्ट डिस्कस किया है पॉपुलेशन और प्रॉपर्टी के बेसिस पे। तो हमें पता है सर कि पॉपुलेशन जो है 90% पीजेंट्स की थी और 10% जो है पॉपुलेशन वो क्लर्गी और नोबल्स की होंगी। क्यों? क्योंकि अमीर लोग तो कम होते हैं, गरीब बहुत सारे होते हैं। ये स्ट्रैटेजी हर जगह पे चलती है भाई। तो इसी तरीके से इन लोगों ने पूछा कि जो सिक्सटी परसेंट जो लैंड है फ्रांस का वो किसके पास था? क्या वो पीजेंट्स के पास था, क्या वो क्लर्गी मैन के पास था, क्या वो नोबल्स के पास था, या दोनों के ही पास था? तो हम लोग को ये समझना है भाई कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्लर्गी के पास पैसा नहीं होता था, सिर्फ नोबल्स के पास पैसा नहीं होता था। ये जो 60% ऑफ द लैंड है वो मैं तीन पार्ट्स में डिवाइड कर देता हूं। ठीक है, कुछ पैसा जो है वो क्लर्गी मैन के पास हुआ करता था। ठीक है भाई, ये क्लर्गी मैन जो है इनको हम लोग क्या नाम से जानते हैं सर? तो रिलीजियस लीडर्स के नाम से जानते हैं, बिल्कुल सही ऑप्शन है। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे रिलीजियस लीडर में। अब हम लोग यहाँ पे कहानी तो क्लियर कर चुके हैं सर, रिलीजियस लीडर का मतलब क्या होता है। ओके ओके, हम लोग आगे बढ़ेंगे। हम लोग यहाँ पे रिलीजियस लीडर के बाद बात करते हैं। हम लोग यहाँ पे दूसरा जो है वो आ जाता है यहाँ पे नोबल्स। नोबल्स को हम लोग दो तरीके से जानते हैं दोस्तों। पहला तो हो गया, इसको हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पे बिग लैंडलॉर्ड्स, और इसके बाद इनको हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे वेरियर्स।
ठीक है भाई, यहां तक के कहानी क्लियर हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी के साथ। अब यहां पे जो बाकी लैंड बची है वो और किसके पास होगी, तो जो भी पीजेंट्स होंगे, मतलब कि थर्ड एस्टेट के भी कुछ लोग जो कि रिचर क्लास के थे उनके पास भी थोड़ी बहुत लैंड हुआ करती थी, मगर मेनली देखा जाए तो ये जो 60% ऑफ द लैंड है वो क्लर्की और मेनली नोबल्स के पास हुआ करती। तो इस कारण से आंसर जो है दोस्तों वो क्या होना चाहिए दोस्तों, हमारा यहाँ पे आंसर होना चाहिए both B and C. So the option D is correct. हम लोग डी ऑप्शन पे जाते हैं भाई और डी ऑप्शन हमारा 100% सही है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आएंगे। क्वेश्चन नंबर 4 बोलता है which estate was paying taxes to the king. कौन से एस्टेट है जिनको टैक्स देना कंपलसरी था, उनसे ही टैक्स लिया जाएगा। तो सर हमें पता है कि फ्रांस की पूरी सोसाइटी को आपने तीन पार्ट्स में बांट दिया लुइस 16 ने, first estate, second estate and the third estate. तो यहाँ पे फर्स्ट एस्टेट को टैक्स देना है कि नहीं देना है? बिल्कुल नहीं देना। क्यों? क्योंकि जो फर्स्ट एस्टेट है उसमें कौन लोग है दोस्तों, तो वो है क्लर्गी। कौन है दोस्तों वहां पे? क्लर्गी। सेकंड एस्टेट में कौन लोग है दोस्तों, तो हम लोगों को पता है सर यहाँ पे वेरियर्स बैठे हुए, लैंड ओनर्स बैठे हुए, जिनको हम लोग कहते थे यहाँ पे नोबल्स। थर्ड स्टेट में हम लोग कॉमन पीपल को ले लेते हैं, इसमें एजुकेटेड मिडिल क्लास हो सकते हैं, यहाँ पे आर्टिजन्स हो सकते हैं, बिजनेसमैन हो सकते हैं, मर्चेंट हो सकते हैं। तो पैसा किसको देना है दोस्तों, यहाँ पे थर्ड एस्टेट को देना है। किसको देना है दोस्तों, यहाँ पे पैसा थर्ड एस्टेट को देना है। चलिए तो कहानी क्लियर हो गई हमें कि फोर्थ क्वेश्चन का आंसर जो है वो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे थर्ड एस्टेट। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 आता है हमारे पास, पूछा जाता है what were the religious taxes. यहाँ पे रिलीजियस टैक्सेस का मतलब क्या है? Collected by the church known as, जो यहाँ पे चर्च यहाँ पे पैसा इकट्ठा करता था रिलीजन के नाम पे, जिसको हम लोग बोल रहे हैं रिलीजियस टैक्स, उसको क्या कहा जाता था? क्या उसको टेली कहा जाता था, क्या उसको ड्यूज कहा जाता था, क्या उसको थीथेस कहा जाता था, या तो उसको टैरिफ्स कहा जाता था। तो टैरिफ्स भी अपने आप में टैक्सेस होते हैं। सर हम लोगों को थीथेस पता है, थीथेस रिलीजियस टैक्सेस होता था और टेली जो है वो यहाँ पे डायरेक्ट टैक्स हुआ करता। तो यहाँ पे पूछ रहे हैं कि चर्च जो है वो यहाँ पे रिलीजियस फॉर्म का जो टैक्स है उसको किस नाम से कलेक्ट करता था? तो वो करता था दोस्तों यहाँ पे थीथेस नाम से। किस नाम से करता था दोस्तों? थीथेस नाम से यहाँ पे करता था। इतनी बात हम लोग को याद रखनी है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। Next fill in the blanks question हमारे सामने आ रहा है, वो क्या कहता है? The nobles extracted dues from the peasants in the form of. Nobles जो है वो कहीं ना कहीं ड्यूज लेते थे, मतलब उन पे जो भी उधारी होती थी, उनने जो भी काम किया उसके बदले में पैसा लेते थे। इन द फॉर्म ऑफ, किस फॉर्म में उसको लिया जाता था? तो उसको कहा जाता था दोस्तों फ्यूडल ड्यूज। क्या कहा जाता था? फ्यूडल ड्यूज। और फ्यूडल ड्यूज हम लोग समझते हैं, फ्यूडलिज्म का सीधा सीधा मतलब होता है सोशल और पॉलिटिकल सिस्टम, जिसमें यहाँ पे फ्यूड जो होते हैं वो टेनेंट्स को जमीन दे देते हैं, उस जमीन से उनको पैसा कमाना होता है और उस पैसे कमाने के साथ ही, ध्यान से समझिएगा, इनको पैसा चुकाना भी होता था। तो फ्यूडल सिस्टम में हम लोग को सिर्फ इतनी सी बात याद रखनी है दोस्तों कि यह ये जो है सिस्टम सोशल और पॉलिटिकल सिस्टम है जिसमें टेनेंट्स को लैंड दे दी जाती है और लैंड से भाई जो भी वो यहाँ पे अर्न करेंगे वो सारा पैसा किसको देना है, फ्यूडल्स को देना है। कहीं ना कहीं ये फोर्सफुली होता था, इसीलिए फ्यूडलिज्म सिस्टम को यूरोप में ख़त्म किया गया। तो यहाँ पे जो ड्यूज है नोबल्स को देने हैं उसको हम लोग फ्यूडल ड्यूज के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट बोलता है the direct tax on land levied on the common people in France was known as. जो डायरेक्ट टैक्स लैंड पे डायरेक्टली लगाया जाता था कॉमन पीपल से लेने के लिए, उसको क्या कहा जाता था ये हम लोग को बताना है। तो सर ये इसका नाम क्या है सर? टेली नाम है। क्या नाम है इसका? टेली नाम है। चलिए तो फिल इन द ब्लैंक्स हमें क्लियर हो गए हैं, आगे बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग इसी के साथ। ट्रू और फॉल्स आपके सामने आ गया, तो मतलब ओवरऑल टॉपिक पे पूरे डिस्कशन होने वाले दोस्तों। सारी चीजें हमारे कॉन्सेप्ट जो है एकदम ग्राउंड लेवल से लेके मतलब जीरो से लेके हीरो तक के पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाले हैं। चलिए तो पहला क्वेश्चन बोलता है ट्रू और फॉल्स में the clergy and the nobility enjoyed many privileges in France French society. तो ये जो क्लर्गी थे और नोबल्स थे ये बचपन से ही मतलब पैदा हो गए, प्रिविलेजेस बाय बर्थ कहते हैं इसको, तो पैदा हो गए तो क्या मिल जाएगा भैया इनको, सारी प्रिविलेजेस मिल जाएगी पैदा होने के कारण। तो क्या ये बात सही कही गई है कि गलत कही गई है, ये हम लोगों से पूछा गया। तो ये बात बिल्कुल सही कही गई है, सही बात है कि उनको प्रिविलेजेस बाय बर्थ मिला हुआ था नोबल्स और क्लर्गी दोनों को। दूसरा, indirect taxes were imposed only on the members of the third estate. अब ये बोल रहा है इनडायरेक्ट टैक्सेस जो है वो इंपोज किया गया था सिर्फ थर्ड एस्टेट पे। क्या ये बात सही है, क्या ये बात गलत है? बिल्कुल नहीं भाई, इनडायरेक्ट टैक्सेस तो भाई गुड्स एंड सर्विस पे लगता है, मतलब गुड्स पे लगता है तो गुड्स तो हर कोई इस्तेमाल करता होगा, तो उसमें भी टैक्स कहीं ना कहीं इन्वॉल्व होगा। तो ये बात बिल्कुल क्या हो गई, गलत हो गई, क्योंकि इनडायरेक्ट टैक्स सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे थर्ड एस्टेट से नहीं लिया जाता था, बाकी लोगों से भी लिया जाता था। इसी कारण से ये स्टेटमेंट जो है वो फॉल्स स्टेटमेंट है दोस्तों। चलिए अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी के साथ। क्वेश्चन नंबर टेन पे हम लोग आ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या बोलता है हमसे, the unequal distribution of land. अब यहाँ पे बोल रहा है कि लैंड तो थी मगर उसका अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन था। जैसे 60% जो है नोबल्स क्लर्गी और थर्ड एस्टेट के जो रिचर क्लास है उसके पास चले गए, तो बाकी जो लैंड बची 40% वो किसके पास होगी भाई, वो थर्ड एस्टेट के पास होगी। And tax exemption for the clergy and the nobility. अब यहाँ पे पहली बात तो ये कर दी इन्हें कि लैंड का डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो अनइक्वल है, किसी के पास बहुत ज़्यादा है और किसी के पास बहुत कम लैंड है दोस्तों, पहली बात। दूसरी की यहाँ पे टैक्स एग्जम्पशन देके रखा है क्लर्गी को भी और नोबल्स को भी। क्लर्गी मतलब रिलीजियस लीडर्स और नोबल्स का मतलब वेरियर्स हो गए, या तो कौन हो गए भाई यहाँ पे बिग लैंड ओनर्स हो गए। Were significant causes of the French Revolution. तो ये क्या बोल रहा है कि ये मेन कारण है कहीं ना कहीं French Revolution का, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है दो लोगों के बीच में। एक मुद्दा जो है वो बहुत बड़ा है कि भैया टैक्स का जो लोड है वो सिर्फ हमें ही क्यों बियर करना है।
द रीजन क्या बोलता है इसका? The peasant form the majority of the population. अब यहाँ पे पीजेंट जो है मेजॉरिटी ऑफ द पॉपुलेशन बनाता है, क्यों? क्योंकि 90% जो पॉपुलेशन है वो किसकी है दोस्तों? सिर्फ और सिर्फ पीजेंट्स की। But owned a small fraction of the land, सही बात है, 60% किनके पास है भाई? तो क्लर्की, नोबल्स और थर्ड एस्टेट के रिचर क्लास के बाद जो 40% बची है वो किसके पास है? 90% ऑफ द पॉपुलेशन के पास of the land and bore the burden of taxes, और उन्हीं पे सारा टैक्सेस का बर्डन है। नोबल्स और क्लर्की को कोई भी पैसा नहीं देना है। क्या ये बात बिल्कुल सही है? बिल्कुल बात सही कही गई है, दोनों मतलब एजर्शन और रीजन जो है बिल्कुल सही दिया गया है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, मूव करते हैं। अब मूव करते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे जो आ चुका है वो क्वेश्चन नंबर 11 है। एजर्शन और रीजन है भैया, एक सीधा सीधी बात करें हम लोग तो क्वेश्चन दिया, उसका आंसर दिया गया है, ये बताना है कि इस क्वेश्चन का आंसर सही है कि गलत है, सिर्फ इतनी सी बात हमें बतानी है। तो क्वेश्चन कहता है हमारा, एजर्शन कहता है हमारा, the clergy and the nobility were exempted. तो क्लर्गी और नोबिलिटी है उनको जो है वो 100% यहाँ एग्जेम्प्ट करके रखा है। किससे भाई? From paying taxes to the king. King को इन्हें पैसा नहीं देना है, मतलब they are exempted from paying the taxes. पहली बात। रीजन ये देता है the clergy and the nobility were considered, माना जाता है कि क्लर्गी और नोबिलिटी जो है integral to the functioning of the state, वो कहीं ना कहीं स्टेट के इंटीग्रल पार्ट है, नॉट स्टेट, मैंने बोला स्टेट के कहीं ना कहीं वो इंटीग्रल पार्ट है, and hence exempted from the financial obligation, इसीलिए उनको ये जो financial obligation which is known as tax, इससे बचाया गया है। तो ये बात सही कही गई है या ये बात गलत कही गई है, ये हम लोग को बताना है। तो ये बात बिल्कुल गलत कही गई है। हाँ, ये असर्शन जो है वो सही है, बट जो रीजन दिया गया है वो बिल्कुल भी सही नहीं है। सो द आंसर इज फॉल्स कि ट्रू भाई। तो ये आंसर क्या है भाई? ट्रू है। कहीं ना कहीं वो इंटरनल पार्ट हुआ करते होंगे तभी तो वो टैक्स नहीं दे रहे होंगे। अगर मान लेते एक्सटर्नल पार्ट होते, जैसे कि थर्ड एस्टेट को मान लिया था, तो थर्ड एस्टेट को मान लिया गया था, इसीलिए सारा टैक्सेस जो है थर्ड एस्टेट को देना पड़ता था। तो यहाँ पे आंसर क्या हो गया दोस्तों? ट्रू हो गया। चलिए अब हमारा नेक्स्ट स्टेप की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, जिसको कहते हैं हम लोग भैया मैच द फॉलोइंग। यहाँ पे दो अलग अलग मैच करने के लिए डेटा दिए जाएंगे, जैसे कि ये हो गया फर्स्ट डेटा और ये हो गया सेकंड डेटा। हमें दिमाग लगाना है कि फर्स्ट स्टेट से, सेकंड स्टेट से, थर्ड स्टेट से ये जो डेटा दिया गया है वो कौन सा मैच कर रहा है। तो यहाँ जो फर्स्ट स्टेट है इसका क्या कंसिडर्ड ऑफ नोबल्स होना चाहिए, कंसिस्टेड ऑफ कॉमन पीपल होना चाहिए, कंसिस्टेड ऑफ क्लर्गी मैन होना चाहिए। सर हम लोगों ने टॉपिक इतने अच्छे से पढ़ा है कि हम लोग बिल्कुल कंफ्यूज नहीं है। और फर्स्ट स्टेट का मतलब क्लर्गी मैन होता है। क्या होता है दोस्तों? क्लर्गी मैन। तो क्लर्गी मैन मतलब क्या हो गया sir? Consisted of the clergy man, first estate हो गया, मतलब ए का ऑप्शन जो है वो दोस्तों होना चाहिए 3। आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे बी पे आते हैं, सेकंड स्टेट। सेकंड स्टेट को क्या माना जाएगा? तो सेकंड स्टेट को हम लोग मानेंगे भाई यहाँ पे नोबल्स या तो वेरियर्स या तो मानेंगे बिग लैंड ओनर। तो सेकंड स्टेट का मतलब या तो वो यहाँ कॉमन पीपल या तो नोबल्स, बट हम लोगों को क्लियर है कॉन्सेप्ट सर की इसको हम लोग यहाँ बोलते हैं नोबल्स। क्या बोलते हैं दोस्तों? नोबल्स। तो सेकंड स्टेट का मतलब हो गया sir consisted of nobles.
थर्ड स्टेट पे अगर हम लोग आते हैं तो थर्ड स्टेट का मतलब क्या होता है दोस्तों? Consisted of the common people. तो कहानी हमें बहुत क्लियर हो गई है सर कि यहाँ पे तीनों स्टेट की जो भी मैच थी वो हम लोगों से बन गई है। चलिए तो फर्स्ट स्टेट का आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों यहाँ पे? Consisted of clergyman. Second state का मतलब होता है कंसिस्टेड ऑफ नोबल्स और थर्ड स्टेट का मतलब होता है consisted of the common people. चलिए भाई, तो यहाँ से के कहानी जो है हमें समझ में आ गई। अब हम लोग आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 13 क्या कहता है? Match the following term with their description. तीतेस क्या ये डायरेक्ट टैक्स है लैंड पे या टेली जो है religious taxes collected by the church है? तो हम लोगों को पता है सर जो थीतेस है वो कहीं ना कहीं रिलीजियस टैक्सेस टैक्सेस है जो कि चर्च कलेक्ट करता था, और जो टेली है वो यहाँ पे डायरेक्ट टैक्स हुआ करता था लैंड पे। तो आंसर की अगर हम लोग बात करें तो थीतेस का मतलब religious taxes collected by the church होगा और टेली का मतलब होगा यहाँ पे direct tax on the land. तो इस तरीके से हमारे जो पूरे क्वेश्चन थे भैया टॉपिक नंबर टू के, डीपीपी नंबर टू हमारी पूरी एंटायरली सॉल्व हो गई और हमारे प्रिपरेशन जो है वो बेस्ट तरीके से होने लग गई सर। तो definitesuccesspathshala इस बार जो फीचर्स देने वाला है उसमें खास फीचर्स ऑनलाइन क्लासेस के साथ साथ में live classes, DPP sheets, hand written notes और स्टडी मटेरियल भी यहाँ पे हमें मिलने वाले हैं। साथ ही आपको यहाँ पे करना है एक छोटा सा काम, जब आप टॉपिक पढ़ ले तो आपको लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जिसमें सारे क्वेश्चंस दिए गए हैं, आपको आंसर्स को अपलोड करना है हमारे टेलीग्राम चैनल पे, ये करना ना भूले दोस्तों। इसी से हमारी प्रिपरेशन होगी खास और रिजल्ट आएगा एकदम धमाकेदार। तो ऐसा चैनल जो आपके नॉलेज को हमेशा बढ़ाने की कोशिश करता है और आपके रिजल्ट के बारे में सोचता है, तो ऐसे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching.